मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को मेमोरी लॉस की समस्या है। एक खतरनाक बीमारी है कि नीतीश कुमार को सारी बातें भूल जाती हैं, उनको याद ही नहीं रहता कि वो कब क्या कहते हैं और कब क्या करते हैं। भारतीय जनता पार्टी कई दफा इस बात को बोल चुकी है। अब भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Chaudhary हुंकार भरते हुए कहते हैं कि घंटा भर भी मुख्यमंत्री रहने का अधिकार नीतीश कुमार को नहीं है, क्योंकि उनका मेमोरी लॉस हो चुका है। वो कहते हैं कि उनको बीमारी है, उनको खतरनाक बीमारी है, वह भूल जाते हैं चीजों को। और भाजपा के कई विधायक, कई नेता पहले भी कह चुके हैं कि नीतीश कुमार किसी का भी पैर छूने लगते हैं, कहीं भी वो कुछ ऐसा करने लगते हैं जो वो नहीं किया करते थे। और इसी बात को भाजपा कहती है कि मानसिक रूप से अब उनकी स्थिति ठीक नहीं है और इस आधार पर उनको घंटा भर भी CM रहने का अधिकार नहीं है। आगे हम आपको बताएंगे कि मेमोरी लॉस वाली जो कहानी अब सामने आई है, इसकी शुरुआत कहां से हुई। बाकी हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है और आप Janta Junction देख रहे हैं।
ड्रीम पैलेस मैरिज हॉल। अब अगर पटना में आपको किसी की शादी, सालगिरह, रोका, एंगेजमेंट, बर्थडे पार्टी या फिर कोई भी खास दिन को यादगार बनाना है, आयोजन के लिए आप ड्रीम पैलेस में बुकिंग करें, जो कि स्थित है सगुना मोड़ हाईटेक हॉस्पिटल के पास। साथ ही ड्रीम पैलेस लेकर आया है एक बम्पर ऑफर, जिसके तहत आपको सिर्फ खाने के प्लेट का पैसा देना होगा और हॉल का किराया बिल्कुल मुफ्त। अन्य जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें और लिमिटेड ऑफर का आनंद उठाएं। नियम और शर्तें लागू।
सबसे पहले आप इस बात पर गौर कीजिए कि नीतीश कुमार के मानसिक स्वास्थ्य को लेकर पिछले कुछ महीनों में कई दफा न्यूज चैनलों में भी खबर चलाई जा चुकी है, कई दफा भाजपा के नेता बोल चुके हैं। वह कहते हैं कि नीतीश कुमार को अब चीजें याद नहीं रहती हैं, वह भूल जाते हैं, उनको पता नहीं रहता है कि उन्होंने कब क्या कहा है, किसके साथ क्या करना है। मसलन कई दफा कहा गया कि रिपोर्टरों का पैर छूने के लिए नीतीश कुमार आगे बढ़ गए, लल्लन सिंह का पैर छूने के लिए नीतीश कुमार नीचे झुक गए और इसके बाद से तमाम प्रकार के अफवाहों को आप कहिए कि बल मिला। अब भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Chaudhary कहते हैं कि नीतीश कुमार का मेमोरी लॉस हो चुका है, उनको पता नहीं है कि वो कब क्या बोल रहे हैं, कब क्या कर रहे हैं। Samrat Chaudhary कहते हैं कि घंटा भर भी CM रहना, मतलब कि एक घंटा भी अगर ये मुख्यमंत्री हैं तो वो खतरनाक है, एक घंटा भी मुख्यमंत्री रहना अब इनको ठीक नहीं है, इनको तत्काल हटाया जाना चाहिए।
Samrat Chaudhary इसके बाद कहते हैं ललन सिंह के ऊपर कि ललन सिंह इनके पॉकेट में है, अपने पॉकेट में से अपने अध्यक्ष को निकालते हैं और सामने रख देते हैं। मतलब कि Samrat Chaudhary के कहने का मतलब होता है कि ललन सिंह सिर्फ उतना ही करेंगे, उतना ही बोलेंगे जितना नीतीश कुमार कहेंगे। और लल्लन कुमार, ललन सिंह पर भी एक प्रकार से Samrat Chaudhary ने निशाना साधा। फिलहाल Samrat Chaudhary जब कहते हैं कि नीतीश कुमार को मेमोरी लॉस की समस्या है, वो चीजों को भूल जाते हैं, तब इसको लेकर एक अलग चर्चा चल रही है। अलग चर्चा इसलिए क्योंकि विधानसभा के अंदर नीतीश कुमार ने कह दिया था एक बार कि हम गृह मंत्री थे केंद्र सरकार में, तब की बात है। इसके बाद भाजपा के विधायकों ने कहा कि इनके मानसिक स्वास्थ्य की जांच होनी चाहिए, हमारे मुख्यमंत्री मानसिक रूप से ठीक नहीं है। भाजपा विधायकों ने कहा कि नीतीश कुमार को जल्द से जल्द इलाज कराना चाहिए। अब नीतीश कुमार के इसी बात को आप कहिए कि एक प्रकार से Samrat Chaudhary आगे बढ़ा रहे हैं। वह कहते हैं कि नीतीश कुमार का मेमोरी लॉस हो चुका है, उनको समस्या है, वो कब क्या बोलते हैं कब क्या करते हैं उनको पता नहीं होता, वो कब क्या बोल देंगे और उसको भूल जाएंगे, इसके बारे में कोई सोच ही नहीं सकता। अब Samrat Chaudhary जो कहते हैं इस बात को आप समझिए कि Samrat Chaudhary के कहने का सीधा मतलब होता है, सिंपल सा मतलब होता है कि नीतीश कुमार दिमागी रूप से ठीक नहीं है, वह अब चीजों को याद नहीं रख पाते, उनका दिमाग जो है वो स्थिर नहीं है, मानसिक रूप से नीतीश कुमार बीमार है। और Samrat Chaudhary कहते हैं कि हम तो भगवान से प्रार्थना करेंगे कि नीतीश कुमार स्वस्थ रहें, हमेशा हम लोगों के बीच में रहें। लेकिन Samrat Chaudhary कहते हैं कि जिस व्यक्ति का मेमोरी लॉस हो चुका है उस व्यक्ति का एक घंटा भी मुख्यमंत्री के पद पर बैठे रहना ठीक नहीं है। फिलहाल नीतीश कुमार का मानसिक स्वास्थ्य बिहार की राजनीति में मुद्दा बन चुका है। नीतीश कुमार कई दफा किसी अपने ही नेता का पैर छूने के लिए आगे बढ़ जाते हैं, किसी रिपोर्टर का, पत्रकार का पैर छूने के लिए आगे बढ़ जाते हैं, और इसी बात को दिखाकर भाजपा कह रही है कि नीतीश कुमार दिमागी रूप से ठीक नहीं है। फिलहाल आपकी प्रतिक्रिया इन तमाम चीजों पर क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे जो भी तमाम जानकारी, जो भी नया और अपडेट निकलकर सामने आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे। आप तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। हमारा नाम मोहित कुमार सिंह है, आप Janta Junction देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।